I hope everyone is ready थोटा सा एक छोटा सा लेक्चर पढ़ेंगे छोटा सा एक Fond of का लेक्चर पढ़ेंगे फिर आगे चलते हैं अभी normal lecture तो हमारा हो गया फिर भी छोटा सा ये phrase होना चाहिए आपको पता है मैं आपको phrases भी साथ साथ देता रहता हूँ हमने अब तक कौन-कौन से phrase पढ़ें want to चाहना, like to, पसंद है like to, be afraid of किसी चीज का खौफ होना used to, किया करता था going to, करने वाले हैं ये सारे अभी तक हमने wish to चाहिए और be willing to, रजामंदी के लिए इस्तमाल होता था, I am willing to speak English willing to take class, ये सारे lecture अभी हम लोग ये सारे phrases हम लोग पढ़ चुके हैं आज का जो phrase है, वो है be found of, क्या phrase है be found of, ये found नहीं है found नहीं है, एक English में word होता है find तलाश करना, find find की second form क्या होती है found found होती है, find की second form found होती है, इसी तरीके से find की third form क्या होती है वो भी होती है, found तलाश करना, find found, found, second form और third form, क्या है find, तलाश करना अच्छा मैं बता दू, ये जो third form है found, ये खुद एक और भी verb है found क्या मतलब है इसका ये वाले का दो भई, पता है find, तलाश करना इसकी second form और ये third form ये हो गई found, found तो ये वाले जो found है इसका क्या मतलब है, ये नीचे वाले जो found होता है ये भी एक verb है खुद, एक तो गौप की third form है यहाँ पे, अलग से भी एक word है अलग से भी एक verb है found इसका क्या मतलब होता है, बुनियाद रखना founded, कहते हैं ना, पाकिस्तान पाकिसान की बुनियाद रखी गई fundamental, founder, बुनियाद रखने वाला founder, found, बुनियाद रखना तो एक find का मतलब है तलाश करना और एक found, जो word है इसका मतलब है बुनियाद रखना इसकी second, third form क्या होती है, ed, founded और बुनियाद रखने वाले को कहते है founder, जोसे तलाश करने वाले वो कहते है, finder food finder, एक restaurant का नाम है आपके करीब भी बनावा था पहले अब नहीं है, food finder anyway, yes, तो find, तलाश करना वो ये वाला find है, तलाश करना इसकी second form found, और third form भी found फिर एक होता है, found बुनियाद रखना, तो ये मैं कहना चाहरूँ कि ये दोनों find बिलकुल अलग है हमारे lecture से हमारा lecture क्या है, found British की आदध है कि ओको थोड़ा stretch करते है, go, so what is the name of lecture, the name of lecture is be found of plus verb ing form, lecture का नाम है be found of plus verb ing form, lecture start करने से पहले ही, मैं आपको बता दूँ कि phrases English में बहुत जादा जरूरी है जितने भी phrases है, ये want to लगा ले, like to लगा ले, used to, going to इतने powerful हैं कि tenses और models को ये टक कर देते हैं so I think we should now start be found of plus verb ing form, lecture काना में be found of plus verb ing form क्या बत करता है when you enjoy doing something, when you enjoy doing something, अगर उर्दू में इसकी मैं आपको hint दूँ, अदनान yes अगर मैं आपको इसकी hint दूँ तो अगर बड़ी simple सी hint है इसकी शौकीन, क्या भाई enjoy doing something, कोई काम जो आप enjoy करते हैं, करते हुए जाहिर सी बात है उसके शौकीन है, जब ही तो enjoy करते हैं, वो काम करते हुए, तो शौकीन के लिए, कोई ऐसा काम जो करना आपको शौक है, आप पसंद करते हैं, आप enjoy करते हैं, उसे बताने के लिए British में, British English में बड़ी common सा phrase है, बड़ी common सा structure है जो है be fond of, जो बड़ी असानी से समझा जा सकता है, तो आईए समझते है be fond of को, क्या बात करता है be fond of, शौक की बात करता है हाँ बड़ी क्या शौक है, अदनान से पूछ लेते हैं क्या शौक है, अदनान कहते है सर मुझे English बोलने का शौक है मैं English बोलने का शौकीन हूँ, साही है क्या शौक है बड़ी, सर मुझे cricket खिलने का शौक है, मैं क्रिकेट खिलने का शौकीन हूँ, सही है भई, अलीज़ा से पूछ लेते हैं, क्या शौक है, अलीज़ा कहती है, भई, मुझे खाना बनाने का शौक है, मैं खाना बनाने की शौकीन हूँ, तो ये सारी बाते हैं, जब शौक की बात करते हैं, मैं कहता हूँ, कितने सर मुझे ऐसे लिखने का शौक है इंग्लिश में राइटिंग जादा आसान होती है या स्पीकिंग उज़ार तुम खुद ही बताओ चलो Exactly, इंग्लिश में राइटिंग मुश्किल है, स्पीकिंग आसान है बताना राइटिंग में कितने T आते हैं इंग्लिश में रिटिंग जादा मुश्किल है, और एक विड़िंग रह जान है रहे है कि रिटिंग में गलती की गुंजाईश नहीं होती कोई गुंजायष नहीं होती, कोई तुक नहीं बनता, there is no point to mistake, no.2, no.2 क्या बात करता है, कोई तुक नहीं बनता, no.2, no.2 plus वो फस फॉर्म, कोई तुक नहीं बनता गलती खा, there is V.S. के साथ, there is no point to mistake, कोई mistake करने का तुक नहीं बनता, cricket खेलने का कोई तुक नहीं बनता there is no point to play cricket English बोलने का कोई तुक नहीं बनता there is no point to speak English class देने का कोई तुक नहीं बनता there is no point to take class okay लड़ाई करने का कोई तुक नहीं बनता there is no point to fight लड़ाई करने का कोई तुक नहीं बनता so no point to फिर आप बोलेंगे सर आप इधर उधर ले जा रहे है राइटिंग रिटेंग नो पॉइंटू अच्छा भई एक find तलाश करना एक found बुनियाद रखना find, found, found ना के find, findded नहीं होगा find, found, found और found, founded, founded अच्छा ये दोनों थे हमारा lecture है, हमारा concern है आज हमारा concern किसके साथ है found of के साथ है, क्या बात करता है जो, shock की बात करता है ऐसा काम जो करने के हम लोग शौकीन हो, okay, yes, come see here, yes, yeah where are you watching, yeah, see here, yes okay, यहाँ देखो भई, क्या कुछ जो है न, are you taking any kind of help divine help, you are taking help from the nature or divine, क्या nature से कुदरत से help ले रहो, कुदरत को क्या बोलते हैं हम लोग, nature और जो मैंने word यूज किया, divine इसका मतलब है गाइब, anyway, yes so when you enjoy doing something जब किसी काम को आप करने के बहुत जादा शौकीन हो, यहाँ पर बहुत सारे लोग होगी, ऐसा कोई काम जिसके आप शौकीन हो, बताने के लिए be fond of, use होगा extra information का देता रहता हूँ, इसलिए कि आप को छोटी मोटी यह बड़ी हम छोटी चीज़ों में ही weak होते हैं बड़ी चीज़े, advanced चीज़े तो बाद में चोटी चीज़ों में अच्छी command हुझे, फिर आगे बढ़ें अच्छा भई, क्या formula है इसका, सबसे पहले, दोबारे एक बार be fond of plus what by uniform, lecture का नाम है be fond of क्या बात करता है, when you enjoy doing something जब कोई काम, कि आप शौकीन हो, कोई काम करना आपका शौक हो, उसे बताने के लिए be fond of इस्तमाल करते हैं, कैसे इस्तमाल करते हैं, यह रहा आपके सामने formula, this is the formula before you, यह रहा formula आपके सामने, आप बोलेंगे ज़र before का मतलब तो पहले है, मानता हूँ भई, before का मतलब पहले होता है और before का मतलब सामने भी होता है, सामने के लिए भी before इस्तमाल करते है, I'm standing before you, I'm standing before you, मैं आपके सामने खड़ा हूँ, I come here before 12 o'clock, मैं यह आता हूँ 12 बज़े से पहले, तो before जैसे after, after का एक मतलब होता है, बाद में, I will finish class after 2 o'clock, मैं class खतम करूँगा, दो बज़े के बाद, और एक after का मतलब पीछे भी होता है, everyone is mad after money, everyone is mad after money, हर कोई पैसे के पीछे पागल है, देंगे, फिर इदर उदर बात चली गई ना, anyway yes, subject, इसका formula क्या है, subject, be fond of, plus verb I in form, object, आप कहते हैं, सर बात समझ आई, जब भी हम किसी ऐसे काम की बात करेंगे, जिसके हम शौकीन हैं, जिस काम को करना हमारा शौक है, हम be fond of, इस्तमाल करेंगे, और कैसे इस formula के through इस्तमाल करेंगे, इस formula के through इस्तमाल करेंगे, through मतलब जरिये, ये भी एक preposition है, जैसे before, after तरह, through, जरिये, किसी चीज में से होते हुए निकलना, और एक verb होता है, throw, फेकना, throw और through, pronunciation में भी फर्क है, हम कैसे इस्तमाल करेंगे, भई, इस formula के through इस्तमाल करेंगे, क्या formula है, सबसे पहले subject, पूरा नाम क्या है, subjective pronoun, pronoun का सबसे बड़ा बेटा, pronoun English में बड़ा ही मुश्किल lecture है, अगर कोई सही तरह pronoun को पढ़ेना, तो मैं कहता हूँ, उसका मसला हैल हो जाएगा, हम pronoun को सही तरह पढ़ते नहीं है, और बस क्याते हैं के English क्यों है, बड़ा basic lecture है, pronoun, क्या है भई, subjective pronoun, pronoun का बड़ा लड़का, subjective pronoun, pronoun क्या करता है, काम, subjective pronoun क्या होता है, doer of an action, काम को करने वाला, first person क्या होते हैं, बोलने वाला जब तो अपनी बाद करता है, तो क्या इस्तमाल करता है, या तो I, या V, सुनने वाले की बाद होती है, तो you, तीसरे शक्स की बाद होती है, तो he, she, it, any name, they, sorry about right thing, ये होता है subject, अच्छा लिख देता हूँ, लिख देता हूँ, लिख देता हूँ, no problem, okay, first person, I, N, V, second person, you, third person, he, she, it, any name, they for example, समझाने के लिए, सबसे पहले आगिया subject, subjective pronoun, काम को करने वाला, जुमले के शुरू में आते हैं, एक होता है subjective pronoun, I, काम को करने वाला, मैं, और एक होता है objective pronoun, objective pronoun, क्या होगा, I का, मी, क्या होगा, मी, फिर होता है possessive adjective, my, फिर होता है possessive pronoun, mine, इसी तरी के सार, my भी एक प्रोनावन है। सुइध सै फैले आगे haben शच्यक्त कुछिकन आगे very boring, सिर्फ boring नहीं, very boring, tedious तो सबसे पहले आगिया subject subject के बाद आता है be be form of verb का क्या मतलब है be का मतलब है, अगर present में होगा तो is, am, are अगर past में होगा, ये lecture तो was, were अगर future में होगा, ये lecture तो will be, तो be इनका symbol है जिसको कहते है be form of verb is, am, are, was, were, will be इनकी short form, यानि इनका एक symbol, इनका एक नाम, grammar में क्या है, be तो subject, सबसे पहले काम करने वाला, कितने गिने चुने तो है आपको पता है, subject के बाद be अब आपको इतनी तो knowledge होगी कि ये is MR, जो अभी present की बात करते है is MR कहा कहा लगता है, I के साथ क्या लगता है, plural है भी, इसलिए I लगता है, you के साथ क्या लगता है you भी एक plural है, singular भी है plural भी है, you एक के लिए भी इस्तमाल होता है जादा के लिए भी, मगर होता किस के लिए second person के लिए, मैं कहता हूँ you are student, तुम student और सब के लिए भी ही बोलूँगा, you are student तो you के साथ हम लोग क्या इस्तमाल करते है are, he is he is, it is कोई एक singular नाम है any name, तो is, अली is और दे भी plural है, तो they are तो subject, उसके बाद be be के बाद आता है, हमरे बाद fond of, lecture का नाम और off के बाद कौन सी verb की form आईगी verb ing form, अगर इदर two होता तो कौन सी form आती, अगर इदर two होता तो verb की first form आती two के बाद ये rule है कि 99% two के बाद हमें verb की first form use करनी होती, और off के बाद कौन सी अगर verb आ रहा है, off के बाद तो कौन सी form use करनी होगी, verb ing form first form, absolutely not, first form हम यूज़ नहीं कर सकते, verb ing form use करनी होगी और उसके बाद object, तो ये formula है, फिर revision lecture का नाम है be found of plus verb ing form क्या बात करता है, जब हम किसी काम के शौकीन हो, कोई काम हम बार बार करना चाते हैं हमें शौक हो, हम शौकीन हो उसके, उसके लिए be found of इस्तमाल होता है क्या formula है, सबसे पहले subject first person IV, second person you, third person he, sheet, any name they, फिर be, यानि is MR फिर fond of और फिर जो शौकीन है जिसका हम के, वो ing form then object, जैसे, I am fond of teaching English आप बोलते हैं सर, आपको, यार ये रेज हो गया है आपके चैकरों में जाहीर anyway, so, I am fond of teaching English, आप करते हैं सर, सबसे पहले आप अपना कोई शौक बताएं मैं कहता हूँ, मेरा शौक, मुझे पता है शौक किसमें बताते हैं, उसके लिए British ने ये structure ये phrase दिया है, तो मैं फॉरण मुलता हूँ अपनी बात करों ना, तो I लगाता हूँ अपनी, हम बात कर लेते हैं, आप करते हैं, सर, आपको पता है कि अजयर किस चीज़ के शौकीन है, मुझे पता है उजयर को मैं जानता हूँ, तो मैं बलता हूँ उजयर की बात और ये 3rd person की तो मुलता हूँ उजयर भी लगा सकता था यहां पे, मगर मैं He is fond of playing cricket ये cricket खेलने के शौकीन है ये cricket खेलने के शौकीन है I am also fond of playing cricket मैं भी cricket खेलने का शौकीन हूँ चच्छा ने कैसे हमारे 46 बैतरीन बैतरीन मारे यार बड़े अर्से बाद हफीज याद आगिया मुहमद हफीज के भी ऐसी complete success थे तो मुझे वो याद आगिया हमारे भी ऐसी success है है ऐसा मसला नहीं कभी देखो वो क्रिकेट खेलने का शौकीन है अजरा की बात कर लेते हैं आप करने सर आप पूरी क्लास से हम बुछता हूँ अजरा के भी तो कोई काम बता है जो इनको करना पसंद है तो आप फॉरं बोलते हैं तो आप फॉरं बोलते हैं तो आप लोग किसके चीज के शौकीन है कुछ sentences हो जाएं आपकी तरफ से बनाएं कि भाई I am fond of writing lecture He is fond of going barrier town ये barrier town जाने के शौकीन है भाई तबही ना He is fond of No, no, no So fond of किसी चीज के शौकीन होना जब हम इसके negative की तरफ जाते हैं negative तो B वाले जितने भी फॉर्मिला है B वाले उनका negative बनाना तो बहुत ही असान है I am fond of I am not fond of teaching English मैं कहता हूँ के भाई मैं English पढ़ाने का शौकीन नहीं हूँ पैसे के लिए पढ़ाता हूँ यह तो वो बैतर जानते हैं के I am not fond of teaching English मैं English पढ़ाने का शौकीन नहीं हूँ तो जब negative बनेगा तो सरफ B के बाद not लगा देंगे कोई rocket science नहीं है जब सवाल बनेगा तो यही B शुरू में आ जाएगा Is he fond of playing cricket क्या वो cricket खेलने का शौकीन है मैं English बोलने की शौकीन हूँ I am fond of speaking English मैं presentation देने की शौकीन हूँ I am fond of giving presentation मैं pizza खाने का शौकीन हूँ I am fond of eating pizza So whenever we talk about the keen शौक की बात होगी तो be fond of इस्तमाल होगा यह lecture past में भी जा सकता है जैसे I am fond of teaching English मैं English पढ़ाने का शौकीन हूँ Past में जाएगा तो Was I was fond of teaching English मैं English पढ़ाने का शौकीन था अब नहीं हूँ और future में भी जा सकता है कि I will be एक बार teaching आजाए बस देखो फिर I will be fond of teaching English मैं teaching करने का मैं English पढ़ाने का शौकीन हूँगा चलें वापिस प्रेजेंट पे आजाते है प्रेजेंट में जाएदा यूज होता है ना इसलिए I am fond of teaching English बास समझाई के lecture का नाम है Be fond of plus what by in the form क्या बात करता है When we enjoy When you enjoy Doing something किसी काम के आप लोग शौकीन हो कोई काम करना आपका शौक को आप बार-बार करते हो चलो भई ये बात समझाती है Formula is Formula ना के Formula Formula Stupid Student You को सही बोलना है Subject Plus be fond of Plus what by in the form Plus object ये Formula है I am fond of teaching English मैं English पढ़ाने का शौकीन हूँ मगर आपको एक बात बता दूँ मैं आप ये lecture नहीं सुनेंगे British से अक्सर क्यों नहीं सुनेंगे क्योंके जब वो ये lecture बोलते हैं तो बिलकुल अलग तरीके से बोलते हैं चले आईए अब थोड़ा pronunciation की तरफ थोड़ा accent की तरफ ले जा रहा हूँ आपको सही है ना के British कैसे बुलते हैं इस lecture को सबसे पहले तो भाई पहला काम वो ये करते हैं कि subjective pronoun और बी को आपस में मिला देते हैं मिला दिया I am क्या हो गया? I am He is क्या हो गया? He is She is क्या हो गया? She is मिला के सही है बाई? अच्छा बाई और इनका एक informal contraction भी है informal कि जहां जहां आफ लगता है ये लोग आफ अटा देते हैं और A लगा देते हैं kind of kind of for example kind of तो आप देखना है इसको ये लोग कैसे बुलते हैं informal contraction है मगर spoken में समझने के लिए ज़रूरी है ये पता चले हो कोई कुछ बोल रहा है और आपके सरपे से जा रही है तो fond of का off हट गया A आ गया फिर इनकी एक और आदात है कि ये ing form का g silent करते हैं हम लोग क्या बुल रहे है I am fond of teaching English मैं English पढ़ाने का शौकीन हूँ मगर आप देखें तरह British go कैसा बुलेंगे I am fond of teaching English accent में इतने speed में बुलते जाएंगे I am fond of teaching English हम बुलेंगे He is fond of playing cricket वो cricket खिलने का शौकीन है मगर वो क्या बुलेंगे He is fond of playing cricket He is fond of playing cricket speed में बुलेंगे It is Harry to Jerry हमारे सर पे से गुजरता है तो subject और B को मिला देते है फिर fond of को off अटागे I am fond of doing work में काम करने का शौकीन हूँ I am fond of doing work I am fond of doing work में काम करने का शौकीन हूँ Like this they say Okay So I hope you understand the lecture The lecture is very simple It is about be fond of Whenever you enjoy doing something So in that case We people use be fond of And I want you people To make more and more sentences for this lecture If you make more and more sentences You will be okay Because practice make mean Perfect Okay And I hope you understand these tips also About the accent And the vocabulary also Okay Now it's up to you Over to you You people will have to make At least 10 sentences Okay Even you can make for present also You can make for past also Please carry on Please go ahead Please keep it up Continue Okay Thank you